Hello to everyone, I hope you all are doing well and welcome to Abhipedia platform. आज के इस सेशन के अंदर हम लोग करने वाले हैं हमारा जो 10 मिनट सीरीज चल रही है for your paper 1 of CAPF Assistant Commandant 2022, उसमें हम लोग आज करेंगे करेंसी कमीशंस के ऊपर और कुछ और मिसलेनियस कमीशंस के ऊपर बात करेंगे जो शायद आपकी किताबों में ना हो या होंगे भी तो बहुत ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने पड़ेंगे इन चीज़ों को पढ़ने के लिए। ये जो कमीशंस के ऊपर क्वेश्चंस होते हैं वो डेफिनेटली आपके दो नंबर के क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। कई बार क्या होता है आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है आ, कि आ, इस फेमाइन से रिलेटेड कौन सा कमीशन है, करेंसी से रिलेटेड कौन सा क्वेश्चन है। कई बार आपसे ये पूछ लिया जाएगा कि आपको मैच the following बताना है, कौन सा कमीशन किसके साथ एसोसिएटेड है। कई बार ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा जब आपको बताना पड़ेगा कौन सा इनमें से कौन से कमीशन सही है, कौन से गलत है, राइट। तो तीनों तरीके के सवाल आपके सामने आते हैं। अल्टीमेटली आपको इनकी नॉलेज होनी चाहिए, कमीशन कमिटीज की नॉलेज होनी चाहिए, right. So let's begin with the session. अगर uh, हाँ, so this is our CAPF paper 2 ongoing live course, इसको ज्वाइन कीजिए एंड ऑब्वियसली यूल जो आपका पेपर टू में कमी है, वीकनेसेस हैं, लाइव क्लासेस हैं, लाइव क्लासेस में आप डेली इंटरेक्शन कर सकते हैं हमारी फैकल्टी से। एक बहुत ही अच्छा एडेड फीचर इंक्लूड हो चुका है इसके अंदर, that is यहाँ पे अब दो दिन रिवीजन होने वाला है, टू डेज रिवीजन टेस्ट होगा। वो टेस्ट ऐसा नहीं होगा कि आपने लिख दिया और बात खत्म हो गई, लिखने वाला जो टेस्ट होगा वो संडे को होता है, ठीक है। टेस्ट सीरीज वो संडे को होती है, लेकिन जो बाकी दिन है उसमें छः दिन में दो दिन जो होगा अब आपका रिवीजन टेस्ट भी हो रहा है। रिवीजन टेस्ट कैसा होगा? लाइव रिवीजन टेस्ट होगा, लाइव रिवीजन। और ये जो टेस्ट होगा ये जूम पे होगा और एक एक बच्चा जो जो इस टेस्ट में आता है उससे एक एक बच्चे से पूरा प्रॉपर एक्सप्लेनेशन से चीज़ें पूछी जाती हैं कि पिछला हमने जितना पढ़ा है उसको आता है कि नहीं आता है। तो टेस्ट सीरीज में तो आप लिख देते हैं, अपलोड कर देते हैं, हम चेक कर देते हैं, ये होता है प्रोसेस। लेकिन इस जूम सेशन के अंदर कोई ऐसा नहीं होगा, यहाँ पे आपको आता है तो आपको बोलना पड़ेगा, नहीं आता तो फिर कुछ डांट सुननी पड़ेगी, है ना। So this is how we introduce this new feature also, ताकि आपकी अकाउंटेबिलिटी पूरी हो और हम भी आपको पकड़ पकड़ के आपको इंश्योर uh, करें कि आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी जो ये फैकल्टी पढ़ा रही है, ठीक है। कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है, आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं, number is given in the description, right. चलो ओके, सो सबसे पहला जो कमीशन है याद रखिए मैन्सफील्ड कमीशन। मैन्सफील्ड कमीशन जो है ये कमीशन आया है कहाँ पे? 1886 में। 1886 में मैन्सफील्ड कमीशन जो है आपको देखने को मिलता है। ये कमीशन कौन सा कमीशन है? करेंसी से रिलेटेड कमीशन है। कौन सा कमीशन? मैन्सफील्ड कमीशन, ठीक है। किसके टाइम पे आया था? लॉर्ड डफरिन के टाइम पे आया था और 1886 में इसका इंट्रोडक्शन हुआ था। मैंसफील्ड कमीशन किससे है? मैंस, मैंस मतलब इंसान, और इंसान जो है, बंदा जो है वो हमेशा करेंसी के पीछे भागता रहता है, ऐसा कुछ याद रख सकते हैं। दूसरा है फाउलर कमीशन। फाउलर कमीशन कब आया? ये आया 1898 में, 1898 में आया। लॉर्ड एल्गिन जो थे उस टाइम पे वॉइसरॉय थे। एंड उसके अलावा ये जो फाउलर कमीशन है, this is also currency commission, Fowler, ठीक है। नेक्स्ट is Bab, Babington commission, ठीक है, Babington Smith commission by Chelmsford, ठीक है, चेम्सफोर्ड। और ये कब आया था? 1919 में आया था। तो ये भी आपने याद रखना है, ये आपने किताबों में पढ़ा होगा लेकिन फाउलर कमीशन शायद ना पढ़ा हो, मैंसफील्ड कमीशन ना पढ़ा हो। तीन कमीशन हमने पढ़ लिए, commission related to currency, Mansfield, Fowler and Babington, right. इतना याद हो जाएगा। चलो नेक्स्ट हम लोग इसी में ही देख लेते हैं। एक और कमीशन था, that was Hilton Young commission. Hilton Young commission जो है एक और कमीशन है, किसके टाइम पे? लिनलिथगो के टाइम पे 1926 में, ठीक है। तो इतना आप याद रख सकते हैं, हिल्टन यंग कमीशन, राइट। चलो नेक्स्ट कुछ और कमीशन है, बट वो अल-, अलग-अलग कैटेगरी के कमीशन है, जैसे कि Scott Moncrieff commission. Scott Moncrieff commission जो है ये इरिगेशन के लिए बना था by the Lord Curzon in 1901, ठीक है। सो स्कॉट मॉन्क्रीफ कमीशन जो इरिगेशन कमीशन था, ठीक है, 1901, 1901 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा, ठीक है, इतना याद रख सकते हैं। लॉर्ड कर्जन ने आ, वैसे तो इन्होंने you know काफ़ी पंगे लिए थे, हिंदू मुस्लिम तोड़ने की कोशिश की थी, यूनिटी को तोड़ने की कोशिश की, बंगाल को डिवाइड कर दिया, लेकिन इन्होंने एग्रीकल्चरल फील्ड में काफ़ी अच्छा काम किया था, इसीलिए एग्रीकल्चर फील्ड में पंजाब में कनाल्स बनाने में इनका बहुत ज़्यादा एक, एक पार्टिसिपेशन था। और इरिगेशन जो है, इरिगेशन की फील्ड में इन्होंने क्या किया, ये पर्टिकुलर कमीशन को स्टैब्लिश किया। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं फ्रेजर कमीशन। फ्रेजर कमीशन जो है that is a commission by the Lord Curzon. Again Lord Curzon ने ही ये कमीशन को सेटअप किया था, and this was on the police reform. Police reform के ऊपर ये कमीशन सेटअप किया गया था। सो फ्रेजर कमीशन है पुलिस रिफॉर्म के ऊपर and by the Lord Curzon, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास है 1919 में, 1919 में एक और कमीशन आया, that was Hunter commission. कौन सा कमीशन? हंटर कमीशन। किसके ऊपर? पंजाब डिस्टर्बेंसेस के ऊपर, by Lord Chelmsford, by Chelmsford, right. तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इरिगेशन कमीशन किसके ऊपर आया था? इरिगेशन के रिलेटेड कोई कमीशन पूछा जाए आपसे तो आपको पता है स्कॉट मॉन्ग्रीव है, कर्जन के टाइम पे आया, ठीक है, इतना याद रख लीजिए, कर्जन के टाइम पे आया। फ्रेजर कमीशन पुलिस रिफॉर्म पे, और हंटर जो है that is on Punjab disturbances 1919। Now ये तो सीधा सिविल सर्विसेज में भी पूछा गया था प्रीलिम्स में दो तीन तीन चार साल पहले कि आ, अगर हम लोग बात करें Indian state relation with the British crown के रिलेटेड एक कमीशन पूछा गया था, तो वो कौन सा कमीशन था? चार ऑप्शन दे रखे थे, उसमें आपने बताना था कौन सा था, बटलर कमीशन, बटलर कमीशन, ठीक है। So Butler commission was related to Indian states relation with the British crown. Indian state जो है, स्टेट मतलब कौन से स्टेट्स? प्रिंसली स्टेट्स। कौन से? प्रिंसली स्टेट्स। तो ये जो प्रिंसली स्टेट्स हैं इनके रिलेशन कैसे होने चाहिए ब्रिटिश क्राउन के साथ, उसको डिसाइड करने के लिए एक कमीशन सेटअप किया गया था। And this commission was setup by Lord Irwin, by Lord Irwin in 1927, 1927। Next हम लोग बात करते हैं व्हिटले कमीशन। व्हिटले कमीशन जो है दैट वाज ऑन लेबर, ठीक है, labour, and it was also establish by the setup by the Irwin in 1929। थोड़ा सा याद रखिए इनके ईएस भी, क्योंकि कई बार क्या है, क्रोनोलॉजी के बेसिस पे सवाल पूछा जा सकता है। क्रोनोलॉजी के बेसिस पे आपसे पूछ लिया जाएगा कि Butler commission, Whitley commission and Sapru commission, ठीक है। तो इसमें आपने, अ, आपने बताना है कि कौन पहले आया कौन बाद में आया, ठीक है। सो व्हाइटले कमीशन जो है, जैसे ले है, ले से आप याद रख सकते हैं लेबर, है ना, ले से लेबर आ सकता है, याद हो सकता है याद, ठीक है। तो बटलर है, बटलर जो है वो बटलर, बटलर से बटर याद आ जाएगा, बटर दो चीज़ों के बीच में लगा होता है, ठीक है, एक ब्रिटिश क्राउन है, एक इंडियन स्टेट्स है, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। सप्रू कमीशन के ऊपर बात करें, so it was on unemployment, किसके ऊपर था? अनएम्प्लॉयमेंट पे। Sapru commission was on unemployment. देखो सप्रू तो यू एंड में है, तो यू से आप याद रख लेंगे थोड़ा सा अनएम्प्लॉयमेंट, है ना, आप लोग भी अनएम्प्लॉयड है, राइट, तो यू अनएम्प्लॉयड ऐसा कुछ याद रख सकते हो, है ना। It, it, it is possible कि कैसा मर्जी आप बना लीजिए। लिनलिथगो के टाइम पे आया था 1935 के टाइम पे, राइट, तो याद रखेंगे इसको। तो बटलर हो गया, विटले हो गया एंड सप्रू कमीशन आपके सामने है। Next is Charlfield commission. Charlfield commission जो है दैट वाज ऑन आर्मी। याद रखिएगा ये शायद आपने दो चार कमीशन ही पढ़े होंगे, बाकी जितने भी हम लोग पढ़ रहे हैं वो सारे आपने कहीं नहीं पढ़े होंगे। मेरे को भी पता है कि कितना एक स्टूडेंट कितना दायरे तक कंप्लीट करता है, लेकिन ये जितने भी कमीशन है ये कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर में आ रखे हैं, जो जर्नल, अ, स्टैंडर्ड बुक्स में नहीं मिलते हैं। चार्लफील्ड कमीशन जो है आर्मी के ऊपर है, लिनलिथगो 1939 में। फ्लॉड कमीशन जो है वो टीनेंसी इन बंगाल के ऊपर था by the same Linlithgow in 1940s में, ठीक है। तो इतना याद रखेंगे, चार्लफील्ड एंड फ्लाउड कमीशन, ठीक है। ओके, क्लियर हो गया।
That's it. So इतने सारे हमने कमीशंस पढ़ लिए। मैंसफील्ड जो कमीशन था, Mansfield commission was related to, uh, the currency, Fowler currency, Babington currency, एक और है हिल्टन यंग करेंसी। उसके बाद हम लोग बात करते हैं Scott Moncrieff related to irrigation, Fraser police reform, Hunter commission Punjab disturbances, Butler is between centre and state, मतलब जो क्राउन है और Indian state, Whitley is related to labour, Sapru is unemployment, and last is Chalfield is army, Floud is tenancy in Bengal, right. तो हमने इस सभी चीज़ों को कंप्लीट कर लिया है। तो I hope you like this video. छोटी वीडियो है but full of knowledge video है, तो आप ज़रूर इस वीडियो को, अ, अ, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और मेक श्योर कर सकते हैं कि कोई भी डाउट रहेगा आप हमसे बात कर सकते हैं डायरेक्टली। और ये भी याद रखिए कि, अ, हम, मैं जो हूँ बहुत जल्दी, बहुत जल्दी आपके लिए एक बहुत कमाल की चीज़ लेकर आ रहा हूँ। सो उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा एक आधा दिन, और आपके ही बेनिफिट के लिए लेकर आ रहा हूँ, तो उसके लिए, अ, आप सपोर्ट करते रहिए। And wish you all the very best of luck. Thank you.